दोस्तों कोरोना वाइरस जैसी महमारी के दौरान आक्टिंग के दुनिया के कई टालेंटेट स्टारों ने अपने हाथ पीले करने का फैसला किया था और अब इस लिस्ट में फेमस सिंगर नेहा ककर का भी नाम शुमार हो चुका है जिहां चौक ये नहीं क्योंकि यहीं सच है हाल ही में खबरी ये आई थी कि इंटरनाशनल लेवल तक के अपनी पहचान बना चुकी नेहा ककर ने हाल ही में रोहन प्रीट सिंग नाम के एक शक्स के साथ अपने हाथ पीले कर लिये हैं जिनके साथ शादी की खबरों को लेकर ये काफिस सुर्ख्यों में भी बनी हुई है लेकिन आखिरकार कौन है ये रोहन प्रीट सिंग जो बन चुके है नहा ककर के हमसफर और आखिर क्या है इन दोनों की प्यार इसी लव स्टोरी आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको इनी सब सवालों के जवाब देने वाले हैं अगर आप भी जानना चाहते हैं इन सवालों के जवाब तो फिर बने रही हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले इस फेमस सिंगर के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें छोटा पैकिट बड़ा धमाका के तौर पर सभी को हका बका कर देने वाली फेमस सिंगर नेहा ककर हमेशा से ही लाइम लाइट का हिसा रही है जहां इन्होंने एक समय में आक्टर हमाश कोहली के साथ अपने रिलेशनशिप को लेकर सुर्ख्या बटोरी थी तो वहें इन्होंने इंडियन आइडल के एर होस्ट रहे आदित नारण के साथ भी अपने शादी को लेकर खूब लाइम लाइट बटोरी थी लेकिन अब निहा ककर रोहन प्रीट सिंग के साथ शादी की खबरों को लेकर सुर्ख्यों में आ गई है और खबरे हैं कि निहा ककर ने इनसे शादी भी कर ली है लेकिन इससे पहले ये जान लेते हैं कि आखर कौन है ये रोहन प्रीट सिंग वेल आपको बता दें कि ये गबरू जवान मुंडा रोहन प्रीट सिंग पंजाब के पटियला जिले से ताल लोग रखते हैं जो कि एक पंजाबी सिंगर और आक्टर हैं इन्होंने अपने करियर की शुरुआत साल 2017 का गाना बैंक गैंग से की थी साथ ही ये राइसिंग स्ट टू के फर्स्ट रॉनर अरप भी रह चुके हैं और रोहन प्रीट ने साल 2007 में सारे का मपाल लिटल चैंप्स में भी भाग लिया था इसके अलावा रोहन प्रीट को बिग बॉस फे मुशहनास गिल के साथ मुझ से शादी करोगे शो में भी देखा गया था लेकिन अगर ब तोरान दोनों के बीच नस्दीकिया काफी जादा बढ़ गई थी दोनों ने दूसरे को डेट करना भी शुरू कर दिया था लेकिन इनका ये रिष्टा काफी समय तक छिपा रहा लेकिन अब नेहा ककर अपनी इस रिलेशनशिप को लेकर काफी सुर्ख्यों में हैं जो काफ पर दिल्ली में नेहा ककर ने अपनी इंस्टाग्राम अकाउंट पर रोहन प्रीट सिंग की फोटो को शेर करते हुए लिखा यू आर माइन वही रोहन प्रीट सिंग ने भी बेहद लविंग स्टाइल में इसका जवाब देते हुए लिखा मीट माइस जंदिगी इसके पर दिल्ली में पारंपरिक तरीके से एक दूसरे को अपना जीवन साथ ही चुनने वाले हैं जहां कोरोना वाइरस जैसी महमारी का पूरा खयाल रखा जाएगा और इसलिए इस शादी में बेहद ही कम लोगों की मौजूदगी होगी लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है भई ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा तो दोस्तों क्या आप भी चाहते हैं कि निहा ककड रोहन पीट सिंग की ही दुलनिया बने या फिर नहीं आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा साथी बॉलिवोड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐ चाहने के लिए आप हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब करना मिलकुल ना भूलें